हलो और वेलकम फ्रेंड्स आये समझते हैं कि GIF animation हम कैसे लगा सकते हैं STML में तो वीडियो स्टार्ट करता हूँ और इसको हम समझेंगे कि GIF animation हम कैसे प्रयोग करेंगे और स्क्रीन की साइज को मैं बढ़ा कर लेता हूँ यहां से हम लिखेंगे सबसे पहले STML चुकि हम STML स्टार्ट कर रहे हैं तो यहां STML फिर यहां पर head portion आप लगा सकते हैं तो यहां head डाल देता हूँ head में blank छोड़ देता हूँ यहां पर title यूज करता हूँ और title में हम क्या use कर रहे हैं हम क्या बना रहे हैं वो चीज़ डाली जाती है so you can put here the title I put the title here GIF animation क्योंकि यहां पर देख सकते हैं यह चीड़िया जो है GIF और EC को हम ले ले लेते हैं यहां से इसको save करेंगे और अब इसको लगाएंगे और देखेंगे यहां से आप इसको करिए इसके properties को copy करिए यहां से यह हो गया copy ठीक है और बस अब आप यहां से आप इसको लगा दीजिए और देखेंगे जादू यहां से यहां पर लगाना है इसको देखेंगे यहां पक्लिक कीजिए और यहां पर इसको paste कर दीजिए और एक मिनट यहां पे लगाना है तो यह हो गया आप देख सकते हैं इसको ठीक है और अब है नहीं यहां से करना है इसको save तो आज यह save कर लेते हैं और अब इसको run करवाते हैं तो यह देख सकते हैं यह जो है जो भी हमने GIF लगाए हैं यह तीनों एनिमेशन GIF ही है तो यह जो pigeon है यह जो कब उतर है यह किस प्रकार से अपने सिर को घुमा रहा है और यह दोनो जो birds हैं यह किस प्रकार से fly कर रही हैं अब यह bird देखिए यह bird जो लगे हुए नीचे वाली सबसे जो की fourth वाली image आपको देख रही होगी इसको हम थोड़ा और implement कर सकते हैं कैसे करेंगा यह देख लेते हैं यहां से हम सारे images को हटा देते हैं पहले जो भी हमने लगाया वो सब हटा देते हैं सिवाए एक के तो यह हमने कर दिया ठीक है और यहां पर हम लगा देते हैं mark you ठीक है इसको भी हटा देते हैं यह mark you जो लगाया हमने पहले और यहां पर हम लगाते है mark you ठीक है छले लगाते है m a r q u ठीक है mark you लगा दिया और यहां पर कर दिजे markig के close जो शब से पहले आता है je Unicorn में सब से पहले close भी होता है तो यहां पर marking को करिए close तो यहां पर हमने कर दिया close और अब इसको करना है save save करने से पहले height और width में थोड़ी सी changing यहां पर height जो है 400 कर देते हैं और width जो है 370 कर देते हैं ठीक है और करते हैं अब इसको save तो यह save कर दिया हमने अब इसको run करवाने की बारी है तो यहां से करवाते हैं इसको run यह देखिए यह फिगर जो आ रहे थे अब देखिए यह यहां पर यह जो पक्षी है यह उल्टी दिशाग में उड़ते हुए आ रहा है आप देख सकते हैं इसको और इसके बाद अगर आप चाते हैं कि यह लव्ट से राइट की तरफ जाया तो यहां पर आपको बस एक चेंजिंग करनी है यहां पर मार्कों लगने के बाद यहां पर direction लगा दिजिए is equal to right कर दिजिए आप सिर्फ ठीक है इतना करने के बाद इसको close कर दिजिए बस आपका काम हो गया है इसको save कर दिए और अब run कर आते हैं देखते क्या होता है तो यहां आप देख सकते हैं यह जो bird है यह उड़ते हुए left से right की तरफ यह move कर रही है ठीक है यह रखिए यह एक कुछ इसमें छोड़ गया है यह नहीं होना चाहिए बस तो उमीद है कि यह बात आपको समझ में आ रही होगी अब इसको मैं दुबारा से run करवाता हूं य अब यहां पर यह इस परकार से दिखेगी तो उमीद है कि यह बात आपको समझ में आई होगी अगर वीडियो अच्छी लगए तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब जिन करें थैंक यू फॉर ओचिंग इस वीडियो